इंदौर शेहर में लगतार चोरी की घटनाओं के खिलाफ अब व्यापारियों में खासा आक्रोश देखा ज़ा रहा है इसी के जलते शुक्रवार को खाती पुरा और कोठारी मार्केट व्यापारी प्रतिनी दी मंडल का एक दर दियाईजी आफिस पहुचा जहां हरी नारण चारे मिश्च को ग्यापन सौप कर बदमाशों के खिलाफ सक्त कारवाई की मांग की है लगता है अंदौर पुलिश का बदमाशों में कोई खौफ नहीं है इसे के चलते बदमाश दिंदहाडे लूट और रात के अंधिरे में एक के बाद एक कई दुकानों को अपना निशाना बना रही है ऐसा ही एक मामला खातिपुरा वकोठारी मार्केट का है जहावत बाशों ने एक साथ साथ से आठ दुकानों के ताले चटका कर लाखों रुपे की नगदी पर हाद साफ कर फरार हो गए हाला के चोरे के पूरी घटना दुकानों पर लगे सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई जिसमें चोर चोरी करते हुए साफ नजर आ रही है वहीं पुलिस सीसी टीवी फुटेज के अधार पर चोरों की तलाश करने में जुट गई है बैपारी संग के लोग आए हैं कोठारी मार्केट रानीपुरा से वो उनकी वेथाया उसको सुना होसिस करेंगे कि आज से ही सक्रिय घस्त हो और आगे से चोरी घटना ना हो और जो हुई है वो ट्रेस हो सर वो बैपारियों ने सीसी टीवी भी दिखा है सब्सक्राइब करेंगे चोर तक पॉइंट है उस पर देखते हैं आज से क्या इस्तिति है गस्त तो वैसे अपने आप अच्छी है और जो कमियां उनको दूर करेंगे करिब साथ आठ दुकानों के ताले डुटते हैं खातेपूरा छेतर में कि और करीबे ना बारा से पंद्रा दुकानों के ताले तोड़ने की कोशिश की गई है और यह चोरी विगत एक महा में बहुत बढ़ गई है करीब दस पंद्रा जगे हो चकवा ऐसा प्रतुन है कि माल तो कुछ एक जगे गया बाकी केश ताले उचका के सटर उचका के केश ले गई है के में लगे हैं सीची डीवी फूटेज में कुछ एक आया है जो हमने सेंट्रल कुत वाली धाना में उपलब्द कराई है उसके पेले भी शिकायत कराई है और सेंट्रल कुत वाली थाने में अउगत कराया गया लगता है रातरी घस्ट अगर प्रॉपर हो तो कोई दिक्कत भी नहीं है और अभी चोरों के होचले दिन पे दिन बुलंद होते जा रहे हैं व्यापारियों ने डियाईजी को ग्यापन सौप कर जहां सेंटर को तवाली पुलिस के कारे प्रणाली पर अपनी नाराज के जताई वही डियाईजी से रातरी कालीन गश्टन और मजबूत करने की मांकी है इंदोर से हार्दिक प्रजापत की रिपोर्ट